मुख्यमंत्री कमलनाथ ने आज इंदौर में मेट्रो ट्रेन के लिए भूमि पूजन किया। इस अवसर पर कमलनाथ ने कहा कि चार साल में इंदौर में भी मेट्रो दौड़ने लगेगी। इस दौरान जिले के प्रभारी मंत्री बाला बच्चन, स्वास्थ्य मंत्री तुलसी सिलावट, उच्च शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी, नगरीय प्रशासन मंत्री जयवर्धन सिंह, लोक निर्माण मंत्री सज्जन सिंह वर्मा, महापौर मालिनी गौड़, सांसद शंकर लालवानी, विधायक रमेश मेंदोला, महेंद्र हार्डिया, संजय शुक्ला सहित अन्य जनप्रतिनिधि विधायकगण उपस्थित थे। बता दें कि इंदौर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के पहले चरण की लागत लगभग सात हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए है। मेट्रो एयरपोर्ट से शुरू होकर super corridor M R ten, bridge Kumedi, Chandragupt चौराहा, सुकलिया, विजयनगर, रेडिसन चौराहा, रिंग रोड, बंगाली चौराहा, पलासिया, हाईकोर्ट, रिगल तिराहा, कोठी मार्केट, राजवाड़ा होते हुए बड़ा गणपति, कालानी नगर और वापस एयरपोर्ट पर पहुंचेगी। मेट्रो रेल बंगाली स्क्वायर से Nenod, Bhanwarsala square, Radisson square और बंगाली स्क्वायर होते हुए जाएगी। अगर अंडरग्राउंड सेक्शन की प्रस्तावित लंबाई सात दशमलव ग्यारह किलोमीटर रहेगी एवं प्रस्तावित स्टेशनों की संख्या उनतीस होगी। गांधीनगर से इंदौर रेलवे स्टेशन का एलिवेटेड सेक्शन का कार्य इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस तक पूर्ण होगा। Underground section Indore railway station से गांधीनगर का कार्य इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस तक पूर्ण होगा। डिपोट लाइन का कार्य अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार तेईस तक पूरा हो जाएगा और सिस्टम लाइन का काम इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस को पूरा होगा। Indore Metro Project की कुल लागत सात हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए होगी और आने वाले चार साल में इंदौर में मेट्रो दौड़ने लगेगी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.